फ्रेंज इवीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने Google Ads AdWords में आप रिफंड ले सकते हैं फ्रेंज अगर आप किसी कारण वास अपने Ads एकाउंट से रिफंड लेना चाहते हैं अगर आपका Ads एकाउंट सस्पेंड हो गया है या कोई और कारण हो सकता है आप यूव नहीं करना चाहते या XYZ कोई भी कारण हो अगर आप अपने Google Ads से रिफंड लेना चाहते हैं तो आप किस तरह से ले सकते हैं तो फ्रेंज चलिए मैं आपको ले चलता हूं अपने PC में वहां से आपको बताता हूं कि आप किस तरह से अपना रिफंड ले सकते हैं फ्रेंजस तर सबस्वेले आपको अपना Google Ads अगाउंट ओपिन कर लेना है आप इसे अपने Mobile में भी ओपिन कर सकते हैं और अपने PC में भी ओपिन कर सकते हैं उसके बाद friends आपको tool setting में जाना है यहाँ पर click करना है tool setting बिलकुल उपर में आप देख सकते हैं जहाँ पर मेरा arrow जा रहा है यहाँ पर click करना है और उसके बाद friends आपको preference यहाँ नीचे नदर आ रहा है यहाँ पर click करना है और friends जैसे यहाँ पर आप click कर लेंगे तो आपके सा और उसके बाद यहां पर आपको Cancel My Account पे क्लिक कर देना है अगर आप इसे रियक्टिवेट करना चाहते हैं तो यहां पर क्लिक करके इसे आप रियक्टिवेट भी कर सकते हैं फ्रेंट्स यहां पर आप कैंसिल कर देने के बाद फ्रेंट्स आपको टूल सेटिंग पे दुबारा जाना है उसके बाद फ्रेंट्स आपको बिलिंग में समरी नजार आ रही है तो आपको यहां पर समरी पे क्लिक कर देना है फ्रेंट्स उसके बाद आपका जो refund amount होगा वो आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं उननीस सुफटातर रुपया मेरा refund होना है और यह मैं apply किया हूँ 26 जुलाई को और यह मेरा refund हो जाएगा दो अगस्त तक मुझे मिल जाएगा और यह मेरा पेटियम वालेट में जाएगा जिसका नंबर है 8344 लास्ट में है तो इस पेटियम नंबर मेरा refund हो जाएगा जो मुझे दो अगस्त तक प्राप्त हो जाएगा तो फ्रेंट्स आप इस तरह से अपना refund ले सकते हो गूगल एट्स एकाउंट से बहुत इजी प्रोसेस है अगर आप अपना refund लेना चाहते हो तो आप इस प्रोसेस के साथ में बड़ी आसानी से refund ले सकते हो फ्रेंट्स उम्मीद करते हो यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा फ्रेंट्स अकर यह वीडियो पसंद आ नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू